अब इसको देखकर कौन खेती करेगा? कौन आएगा बच्चा खेती करने के लिए आगे? अब ये बताओ, किसी के पास एक किला, किसी के पास डेढ़ किला है, वो बीज लेके आता है, आड़ती से पैसे लेकर बीज लेके आता है, वो कैसे देगा उसके बीज के पैसे?
खट्टर साहब सुनो, जमींदारों की सुनो, मोदी साहब सुनो, सब कुछ खत्म हो गया, नाश हो गया, जमींदार मर गए, सब नाश हो गया, बिल्कुल मर गए जमींदार, बिल्कुल नाश हो गया। रुपये उठा करके, कर्जा उठा करके जमींदार ने अपनी फसल तैयार करी थी, सब कुछ डूब गया, सब कुछ हो गया, नाश हो गया, बिल्कुल नाश हो गया। इसके बाद और क्या होगा? सब के में बेटा गया, इब के करा, सब के में गया, इब तो कितना कर्जा हो गया, पैंसठ हजार हुए गए, इब इब बालकां के खुआवांगे, एक भी दाना नहीं रहा।
मतलब इतना दुख हो गया भाई खेत में आके, जिस तरह मानस मरण जितना दुख हो यार। ये ओले किसानों के सपनों के ऊपर लगे हैं, फसल के ऊपर नहीं लगे हैं। और प्राकृतिक आपदा से जब आदमी बच जाता है, फसल को लेकर मंडी में जाता है, तब उसके ऊपर सरकारी मार पड़ जाती है। ठेके आड़ती एक बार उछाल देता है, दो दाने नर नमी के बता दिए और उसका बात दा करके उसको काट दिया जाता है। कि अगर हमारी एक फसल के ऊपर भी मार पड़ जाती है तो हमारे देश के हज़ारों किसान आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। कि और रोहतक की अगर मैं बात करूं तो पचास साठ गाँव ऐसे हैं जी तो आज के दिन शायद के तो कोई भाई लटक लिया होगा और ना लटका होगा तो एक दो दिन में लटक जाएगा, क्योंकि उसके टाइम पे जिसने मोल का पानी देवा रखा वो मांगनिया जा लेगा, कोई नहीं देखेगा उसके नुकसान हो रहा है।
सरकार क्या करती है भाई, हमें पोर्टल लॉन्च कर दिया, इस पे पोर्टल पे जाके वो करो, ये गुमराह करते हैं पोर्टल का नाम पर सरकार गुमराह करती है किसान को, ताकि ताकि किसान को गुमराह इसलिए करती है कि ये इसके अंदर अलझे रह जाएंगे और बाकी का जो कागज हम लेकर नून तन उनके किसान आंडे जाएंगे, आपस में लड़े जाएंगे, मेरा करो मेरा करो, और उसके अंदर वो दिखा देते हैं बीस परसेंट अठारह परसेंट, उसमें किसी भी किसान को कोई बेनिफिट नहीं होता। किसान की आय जो है वह यह नहीं है कि भाई एक बच्चे को पढ़ा सके, एक किसान एक बच्चे को नहीं पढ़ा सकता। अगर एक दो हज़ार रुपये से जो इनकम डबल होती हो ना, तो मैं सरकार को बारह हज़ार रुपये दूंगा, साल के बारह हज़ार रुपये दूंगा, सरकार छह हज़ार रुपये दे रही है ना भाई, मारा खर्चा उठ ले सरकार।
सारा खर्चा उठा लूंगी सरकार।
और उसकी आय को दुगनी करने का जो दावा किया जा रहा है, कोरी झूठ बोली जा रही है, और उस झूठ को बोलने के लिए सरकार लाखों करोड़ रुपए उसके प्रचार के ऊपर खर्च करने लग रही है।
या सारी कटी पड़ी जाए, एक पेड़ा भी खड़े हो तो देख ले, वह खाने के थे वह भी खत्म है भाई, आगे ना कुछ।
तो फिर गुजारा क्यों करो होगा के?
ये भाई जो करो होगा भगवान करेगा होगा।
किसानों की जब कर्जा माफी की बात आती है तो सरकार ये कहती है कि हमारे ऊपर एमएसपी देने की बात आती है, तो सरकार का आंकड़ा ये होता है कि चौदह से अठारह लाख करोड़ रुपए हमारी सरकार की अर्थव्यवस्था के ऊपर फर्क पड़ जाएगा, ये पड़ जाएगा, वो पड़ जाएगा, और ये बटे हुआ न जमान लाग रहे उनके ऊपर फर्क नहीं पड़ता। वो रुपया किसका, वो भी तो देश का रुपया होगा। और जय रुपया इतना ही फालतू हो रहा है, कौन थी कमवाया जाने लाग रहा है, तो इस देश के खेती किसान मजदूर उसको क्यों नहीं दिया जा रहा, उसकी मदद क्यों नहीं की जा रही?
नमस्कार, इस वक्त ककराना गांव में खड़े हैं और ककराना गांव में इस वक्त हम खेतों के अंदर खड़े हैं और कल जो बेमौसमी बारिश में जो ओलावृष्टि इस इलाके में हुई है, इस एरिया में हुई है, वो देखने की चीज़ है कि सौ की सौ प्रतिशत फसल जो है पूरे की पूरी खराब है। फिलहाल जिस किले में हम खड़े हैं इसमें सरसम थी और सरसम आप फिलहाल देखोगे तो सरसम आपको इस किले में दिखाई नहीं देगी और इसमें इतनी ठाडी सरसम थी, बहुत ठाडी सरसम जो है गांव वाले बताऊं कि बहुत ठाडी सरसम इस किले में थी। आसपास के किले वाले देखना आया करते कि बढ़िया सरसम है, लेकिन फिलहाल इसमें आपने कोई सरसम नहीं दिखाई, ढासरे ढासरे बच रहे हैं। इस तरफ देखोगे तो ये गेहूं है, गेहूं में किते किते आपने बाल दिखती हो तो आप तस्वीरों में देख सको बाल किते रहे नहीं, इतनी ओलावृष्टि जो है वो हुई है। कलानौर हल्के का ये गांव है और रोहतक लोकसभा का ये गांव है। चुनावी सरगर्मियां जो है वो फिलहाल तेज हैं। गांव के लोग मेरे साथ हैं, किसान हैं ये आसपास के सब, सबके खेत जो हैं आसपास हैं, तो इनसे बातचीत करेंगे। तो क्या नाम है?
जगन्नाथ।
कल जो हुआ क्या बताओगे?
बेटा एकदम ओले आ गए और सारे किसाना के चेहरे मुरझा गए। इतनी गजब की फसल लगी हुई थी, किला में साठ मन गेहूं थे, आई जान में सरसम चालीस मन गेहूं थी, एक भी दाना नहीं रहा इसमें, इसमें एक, एक मन भी गेहूं नहीं रहे, सब कुछ खत्म हो गया, नाश हो गया, जमींदार मर गए, सब नाश हो गया, बिल्कुल मर गए जमींदार, बिल्कुल नाश हो गया। आई जान में ये हालात हैं जी, बिल्कुल जमींदार मर चुका है, जमींदार के पास कोई नहीं है, कोई नहीं है।
ये ये हालात हैं, ये सरसम देखो, ये देखो कोई फली में दाना नहीं रह रहा, मतलब ये हालात है,
रुपये उठा करके, कर्जा उठा करके जमींदार ने अपनी फसल तैयार करी थी, सब कुछ डूब गया, सब कुछ हो गया, नाश हो गया, बिल्कुल नाश हो गया। इसके बाद और क्या होगा? खट्टर साहब सुनो, जमींदारों की सुनो, मोदी साहब सुनो, इन जमींदारों की नहीं तो आपका भी कल्याण हो जाएगा, इनकी सुनोगे तो।
ताऊ एक बात बताओ, आपने यो कर्जा उठाने की जरूरत क्यों पड़ी? मोदी जी तो कह रहे हैं 2022 में किसानों की आय दुगुनी कर दी,
कर्जा ठान की बेटे एक किला ऊपर पच्चीस हजार रुपया खर्चा आता है और चालीस हजार रुपया हम ठेका में ले रहे हैं और पच्चीस हजार रुपये ऊपर खर्चा आ गया, कितने हो गए?
पैंसठ पैंसठ,
चालीस और पच्चीस, पैंसठ हजार रुपया खर्चा आ गया बेटा। पैंसठ हजार की उतना होते किला में, जमींदार नू मर गया, गरीब सब के में बेटा गया, इब के करा, सब के में गया, इब तो कितना कर्जा हो गया, पैंसठ हजार हुए गए, इब, इब बालकन के खुआवांगे, एक भी दाना नहीं रहा, बाहर तो लेने पड़ेंगे, मर गए जमींदार तो, जमींदार पर गिरे रे माटी किसी की नहीं दुनिया में, स-, सबसे दुखी जमींदार और कोई नहीं, सबसे दुखी जमींदार है दुनिया में और कोई नहीं, सबसे दुखी पूरा गांव की सौ परसेंट क्या आखिर दो सौ परसेंट फसल खराब होगी जी।
मतलब पूरे गांव की फसल खराब होगी।
ये भगवान की माया है और ये सरकार की माया जी, सरकार के में जमींदार अगर सुन लेगी तो उद्धार हो जाना, फांसी खा के मरेंगे जमींदार सारे, ये ऐसा काम हो गया।
जयदेव है मेरे साथ, पार्षद पार्षद हैं यहाँ से वार्ड नंबर 10 से। जयदेव, आपका वार्ड का ये एरिया है और किस तरह के हालात आपने यहाँ देखे, किसानों से आप मिले हो, क्या लग रहा है? क्या
मैं तो मतलब इतना दुख हो गया भाई खेत में आके, जिस तरह मानस मरण जितना दुख हो यार। कि एक किसान जब अपनी फसल बोता है तो वो अकेली फसल नहीं बोता, उस फसल के साथ वो अपने सपने भी बोता है कि फसल को जब मैं बेचूंगा तो अपने बच्चे का एडमिशन किसी अच्छे स्कूल कॉलेज में करवाऊंगा, बेटी की शादी करूंगा, किसी का कर्जा चुकाऊंगा, मकान बनाऊंगा। उसके सपने दफन हो गए। ये ओले किसानों के सपनों के ऊपर लगे हैं, फसल के ऊपर नहीं लगे हैं। एक किसान जब ठेका बाधा के ऊपर आज के दिन इतनी बहुत के किसान नहीं रह रहे कि भाई किसी के भाव नहीं लग गए, सब दो दो चार चार किले जमींदार रहेगी।
वह अपने कोई बाहर भीतर जा रहा है, उसकी ठेका को बाधा के ऊपर ज़मीन लेकर बोले हैं ना। टाइम पे हमने खाद का टाइम पे खाद नहीं मिलता, बीज का टाइम पे हमने बढ़िया बीज नहीं मिलता, पानी हमारा खेत के में आता नहीं। अपने खून और पसीने के साथ ही इस फसल को सींचा जाता है और उगाया जाता है और उसको पनपाया जाता है। और जब इसका पकने का समय आता है तब उस टाइम पर प्राकृतिक आपदा आ जाती है। और प्राकृतिक आपदा से जब आदमी बच जाता है, फसल को लेकर मंडी में जाता है, तब उसके ऊपर सरकारी मार पड़ जाती है। ठेके आड़ती एक बार उछाल देता है, दो दाने नर नमी के बता दिए और उसका बात दा करके उसको काट दिया जाता है। तो इस किसान की मर और किसी की मर नहीं। इस देश के अंदर सत्तर परसेंट जो आबादी बताई गई है, कृषि प्रधान देश बोला गया है, इसके अंदर सत्तर परसेंट लोग खेती से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तौर पे जुड़े हुए हैं। कोई खेती कर रहा है तो कोई खेती के अंदर मद, मजदूरी कर रहा है, कोई सहायता कर रहा है। और उस देश के अंदर ये दयनीय हालत है कि अगर हमारी एक फसल के ऊपर बीमार पड़ जाती है तो हमारे देश के हज़ारों किसान आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। और ये मेरे वार्ड का गांव है ककराना गांव, मेरा बहुत ही आदरणीय गांव। और इसी से आगे गरनाउठी और इस उस तरफ माडोदी गांव। और हमने जो देखा है कि करौथा, मायना, परावर हरियाणा के और रोहतक के अगर मैं बात करूं तो पचास साठ गांव ऐसे हैं जी तो आज के दिन शायद के तो कोई भाई लटक लिया होगा ना लटका होगा तो एक दो दिन में लटक जाएगा, क्योंकि उसके टाइम पे जिसने मोल का पानी देवा रखा वो मांगनिया जा लेगा, कोई नहीं देखेगा उसके नुकसान हो रहे हैं। उसने किधर खाद बीज ले रखा वो उधार पे बैठा वो भी मांगनिया जा लेगा। स्कूल का बालक की किसी की फीस माफ नहीं हो सकती, किसी को इस फसल का सहारा था और वो आज खुले आसमान के नीचे थी, प्राकृतिक आपदा आई और एकदम तक खत्म हो गई। आज हमारे बीच में क्या है, इसमें अगर हम पशुओं के आगे भी डाल दें तो पशु भी नहीं खाएंगे। यो तो है खात हो लिया, कुछ भी नहीं रहा इसके अंदर।
ये हालात जो है ककराना गांव में किसानों के हैं। एक तरफ किसान आंदोलन चल रहा है, बॉर्डर के ऊपर सरकार जो है वो किसानों के ऊपर गोले दाग रही है और यहाँ किसानों के जो ऊपर जो प्राकृतिक आपदा पड़ी है और ओले यहाँ पड़े हैं तो वहाँ गोले हैं, यहाँ ओले हैं और दोनों तरफ जो है किसानों की मार है। सरकार कह देती है कि असली किसान तो खेत में, खेत वाले किसान के ऊपर जो ओले पड़े हैं, अब यहाँ क्या मदद होगी। 2022 में आपने सपना देखा था कि अमृतकाल चल रहा है, अमृतकाल में प्रवेश कर दिया, पचहत्तर साल स्वतंत्रता के हो गए, किसानों की आय दुगनी होगी। इनमें से किसी किसान की मुझे लग नहीं रहा कि किसी की आय दुगनी है और ये उस आय दुगनी से खुश है। अब यह जो प्राकृतिक आपदा हुई, अभी तक सरकार की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आई है कि हम इनकी मदद करेंगे नहीं करेंगे। क्या नाम है जी, क्या बताओगे?
मेरा नाम आसाराम शर्मा है, मैं एक युवा किसान हूँ, ककराना गांव का युवा किसान हूँ। मेरे को देखकर और बच्चे भी खेती करते थे, अब इसको देखकर कौन खेती करेगा, कौन आएगा बच्चा खेती करने के लिए आगे? अब ये बताओ, किसी के पास एक किला, किसी के पास डेढ़ किला है, वो बीज लेके आता है, आड़ती से पैसे लेकर बीज लेके आता है, वो कैसे देगा उसके बीज के पैसे? भाई के पैसे नहीं निकल रहे यहाँ से। आप ये बताओ, पानी देता है जमींदार, पानी लेता, ट्यूबवेल लगवाता है, उसका ट्यूबवेल लगवाने का जुगाड़ नहीं है कि भाई अब जेठ में ट्यूबवेल लगवा लेगा, वो कहाँ से लगवाएगा ट्यूबवेल वो बताओ आप। सरकार का क्या वो होता है, सरकार कोई मदद नहीं देती। सरकार क्या करती है भाई, हमें पोर्टल लॉन्च कर दिया, इस पे पोर्टल पे जाके वो करो। ये गुमराह करते हैं पोर्टल का नाम पर, सरकार गुमराह करती है किसान को, ताकि ताकि किसान को गुमराह इसलिए करती है कि ये इसके अंदर अलझे रह जाएँगे और बाकी का जो कागज़ हम लेकर नून तन उनके किसान आंडे जाएँगे, आपस में लड़े जाएँगे, मेरा करो मेरा करो, और उसके अंदर वो दिखा देते हैं बीस परसेंट अठारह परसेंट, उसमें किसी भी किसान को कोई बेनिफिट नहीं होता।
लेकिन सरकार तो कहते हैं कि हम तो छह छह हजार रुपए की किस्तें भी देते हैं किसानों को, उसके अलावा सब्सिडी भी देते हैं खाद बीज के ऊपर।
वह छह एक सफल किसान बना दो, किसान बारह हजार रुपए दे देगा सरकार को, हर एक किसान बारह हजार रुपए दे देगा, ये मैं बोल रहा हूँ। किसान की आय जो है वह यह नहीं है कि भाई एक बच्चे को पढ़ा सके, एक किसान एक बच्चे को नहीं पढ़ा सकता। अब ये हो गया, इसके सामने क्या करें,
फिर सरकार ये दावे कहाँ से लेके आती है?
ये सब फेंक दावे हैं। अब तक कोई काम सफल नहीं हुआ सरकार का। दस साल हो गए सरकार को बने हुए, मैं दस साल से जमींदारा कर रहा हूँ, मेरे घर में जमींदारा से मैं एक बुरसट नहीं खरीद सकता, नहीं खरीद सकता मैं।
कुर्ता पजामा कुर्ता पजामा नहीं कर सकता।
जो बीज हम लेके आते हैं ना, जो बीज हम लेके आते हैं या खाद लेके आते हैं, फसल में कभी तो बीमारी आ जाती है, कभी कुछ हो जाता है, तो वो जो पैसे आते हैं वो वही शिफ्ट हो जाते हैं पिछली फसल में, जो कुछ बचता वो अगली में लग जाता है, वो उसमें आता वो पिछली का भर देते हैं, फिर अगली में लग जाता है, किसी के पास कुछ नहीं बचता। ये एक झूठी अफवाह है, सरकार की इनकम, उसकी किसान की इनकम डबल कर दी, ये फेक न्यूज़ है, ये किसी की कोई डबल नहीं करी। एक दो हज़ार रुपये से जो इनकम डबल होती हो ना, तो मैं सरकार को बारह हज़ार रुपये दूंगा, साल के बारह हज़ार रुपये दूंगा, सरकार छः हज़ार रुपये दे रही है ना भाई, मारा खर्चा उठ ले सरकार,
सारा खर्चा उठ लूँगा सरकार। हम दे देंगे।
बस यही बात है जी।
हाँ जी।
मोहित भाई, लड़ाई सरकार की एक की गलती नहीं बता सकते हम। आज तक जो सरकारें हमारे ऊपर आई, सबने किसान का और मजदूर का शोषण कराया है। कारण क्या है, किसान की जो आय की बात आती है, किसान एक इतना मेहनत कश कौम है इस धरती पर, चाहे वो किसी भी बिरादरी का है, वो एक एक दाने से एक दाने से सौ दाने बना देता है चार महीने में, पाँच महीने में। एक बात बताओ, जो आदमी एक दाने तो सौ दाने बना दे है, वो एक रुपया तो दो रुपया नहीं बना पाता। लड़ाई इस बात की है, बीज का कट्टा चालीस किलो का हमने पच्चीस सौ रुपया मिल रहे हैं, पर जब हम फिर फसल ने बेचने खातर जावा, जब वो हमारा चालीस किलो जो हमारा है वो आठ सौ रुपया का भी ना पड़ता। तो हमारी फसल जो हमारी जो बात है, हम इस खेत ते बाहर लगड़ के किसी दुकान पर जावांगे ना, तो एक पेन की एम आर पी लिखा पाओगा पाँच रुपये, दुकानदार थी हमारी या कहने की कीमत नहीं कि भाई इसके तू साढ़े चार रुपये ले ली, हम उसने पाँच रुपये देवांगे। पर जब हम अपनी फसल ने बेचने मंडी में जावा ना, तो हम बाईस सौ पचास तो ऊपर बेच नहीं सकते उसने, बाईस सौ पचास है हमने ज़्यादा से ज़्यादा।
बाईस सौ पचास के अंदर मोस्टर बताते हैं।
और वो तो जब है, जब मतलब कि हमारी फसल कति सूख रही है और उसमें कोई कमी नहीं है, अगर उसमें एक परसेंट एक दाना ये हथेली के ऊपर जो रखी गई ना, हथेली के ऊपर रखी फसल के अंदर अगर दो दाने अगर हरे पा गए, उसके ऊपर निशान पा गया या उसके अंदर नमी पा गई, तो हमारी फसल का रेट पाँच सौ सात सौ रुपये क्विंटल के हिसाब से टूट जाता है। तो कैसे किसान की आमदनी को आप कह सकते हो, कैसे दावा किया जा सकता है? इस बात को लोगों के दिमाग में बिठाने के लिए जो लुटियंस जोन है इस देश का, जो सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ चैनलों के द्वारा हर चीज़ को गाइड कर लेता है और ये मान लेता है कि किसानों के पास तो बड़े बड़े ट्रैक्टर हैं, बड़ी बड़ी कोठियों में रहते हैं या घरों में रहते हैं। जो लोग इस चीज़ का पैमाना रख के और किसान को ये बता देते हैं किसानों को तो कोई ज़रूरत नहीं है, तो लूटने वाले बैठे हैं, आतंकवादी बैठे हैं, खालिस्तानी बैठे हैं। मैं उनसे एक बात कहना चाहूँगा, एक किसान जब अपने घर से निकलता है और वो जाकर उसमें फसल पैदा करता है, उसके देखो कितने दुश्मन खड़े हैं। पहली बात तो जो बीज लिया ना, वो बीज अस्सी परसेंट नकली होगा। हमने टाइम पर हमने खाद नहीं मिल रहा, तेल लेने जावांगे तो दो चार रुपये रोज बध्या पाओगा, खाद का कट्टा बध्या पाओगा, डीएपी न्यारा पाओगा, जमीन की उर्वरक क्षमता रह नहीं रही। क्यों नहीं रह रही? सरकार ने ऐसे ऐसे काम कर दिए कि हमारी जमीन नीचे पानी ने पीना छोड़ गई। उसका कारण बहुत बड़ा लंबी चौड़ी बहस हो जाएगी। हमारे जल निकासी की अब हम जहाँ खड़े हैं ना, ये वो एरिया है जहाँ पे शायद तीन चार साल में जाके अब की बार फसल लगी थी।
हाँ।
पहली बार।
पहली बार। इस तपरे नापा जावांगे चार किले पर तो आड़े पानी खड़ा आज के दिन भी सौ एकड़ जमीन के अंदर, उसकी तरफ कोई ध्यान देने वाला नहीं। मेरा बाटे दो किले आवा और उनके मैं पानी खड़ा, मैं जाऊंगा कित आठ हजार रुपया में कितना किसी फैक्ट्री के बाहर गार्ड खड़ा हूँ मैं जाके, और उसकी आय को दुगनी करने का जो दावा किया जा रहा है, कोरी झूठ बोली जा रही है। और उस झूठ को बोलने के लिए सरकार लाखों करोड़ रुपए उसके प्रचार के ऊपर खर्च करने लग रही है। बड़े बड़े इश्तिहार, बड़े बड़े न्यूज़ चैनलों के अंदर डिबेट करवा दी जाती है पैसे देकर, और लोगों को ये बताया जाता है कि किसान तो आज के दिन मौज ले रहा है और किसान को हमने वहां तक पहुंचा दिया। किसान की सुध लेने वाला इस देश के अंदर चौधरी छोटूराम के अलावा आज तक कोई आया नहीं। सब झूठे दावे करते हैं और किसान की हालात के ऊपर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकते हैं। किसान की बात करने के लिए मैदान के अंदर आज तक ना तो किसी ने सदन के अंदर आवाज उठाई और ना किसी ने कोई काम करा, सब झूठ बोलते हैं।
ठीक ठीक है, आप आओ दाऊ जी, आगे आओ। क्या नाम है?
राम निवास भाई।
कितने किले में फसल थी? क्या किले थे आपने?
मेरे दौर तो भाई छह कनाल थी, छह की छह मिट्टी पड़ी है, देख ले।
अच्छा, छह ही कनाल थी
बस यह सारी कटी पड़ी जाए, एक पेड़ा भी खड़े हो तो देख ले। वह खाने के थे वह भी खत्म है भाई, आगे ना कुछ।
तो फिर गुजारा क्यों करो हुआ कि
ये भाई जो करो होगा भगवान करेगा होगा।
ये गुजारा क्या होगा, मरेगा भाई, उसके भूखा मरेगा, फांसी टूटेगी, गुजारा क्या होगा भाई।
बस भाई।
इस देश के अंदर दो ही चीज है भाई, किसान और जवान। यदि इस सरकार ने किसान और जवान की नहीं सुनी तो कुछ नहीं है, इस देश का बेटा वो हो जाएगा, बेड़ा गर्क हो जाएगा। किसान सबको खिलाता है देश को, जवान हमारा सर पर करता है। यदि जवान की नहीं सुनी तो देश में संकट, किसान की सुनी तो, तो देश में संकट सबसे।
अब अब तो जवान और किसान जो दोनों हैं वो बॉर्डर के आमने सामने हो रहे हैं।
तो ये सरकार ने कर दी है, वही हमारे छोरे हैं, वही हमारे बेटे हैं, जो जवान है वो हमारे बेटे हैं, वही सरकार ने कर दी। क्या करे वो अपने जब वो नहीं करता बच्चे का ये पालेंगे, उनको तनख्वाह बंद कर देगी, उनकी रोजगार खत्म हो जाएगा। क्या करे वही बेचारे उसके ऊपर हो रहे हैं। आई जान में किसान और जवान बहुत दुखी है देश के अंदर।
यहाँ आओ क्या नाम है आपका?
रामवीर नामा जी, ब्लॉक समिति मेंबर हूँ फ़िलहाल मैं वार्ड नंबर छः से। और तो मेरे पास कहने के लिए और तो कुछ नहीं, दादू भाई ने सब कुछ बता दिया। मेरे पास तो सिर्फ अब दो सौ रुपये बचे हैं, दो सौ रुपये भी कल लाऊँगा सल्फास की गोली। हाँ भाई खाओगे सारे?
हाँ सारे खाएँगे भाई, सारे खाएँगे भाई,
इनने सल्फास की गोली खुआऊँगा
सारे खाएँगे भाई, बिल्कुल सारे जमींदार खाएँगे।
और साथ में हमारा भाई भी खाओगा, जादू दादू पार्षद।
मतलब ये हालात क्यों, मतलब सरकार आपकी सुन नहीं रही क्या?
हमारे पास तो बस ये हालात
मतलब कि आत्महत्या की तरफ आप लोगों कस रहे हो?
आप आपके सामने 2019 का 2020 का मुआवजा ही कागज दिखाऊँगा आपने मैं। मेरी जमीन दिखाई कहाँ, सुंदाना, मुआवजा पास होगा आ गया मेरा बीस हजार रुपये। अभी बैंक वाले बोलते हैं मैं उसकी इंश्योरेंस वाला की गलती, इंश्योरेंस वाला बोलता है बैंक की गलती है। दाने बाएँ कर दिया गोल मोल, ऊपर से आगे बैंक की किस्त केसीसी बनवा रखे है, वो तो अपना ब्याज घोड़ का लेंगे नहीं डिफॉल्टर, और डिफॉल्टर होने तो पहले क्या करना है, गोली खा लेंगे तो अच्छा रहेगा। फसल ही आपके सामने है ही है।
सरकार जो कह रही है कि हमने किसानों की आय दुगुनी कर दी 2022 में, प्रधानमंत्री जी का इतना बड़ा सपना था, अमृतकाल में देश चल रहा है।
अगर फसल या दो, दो हजार रुपये से दुगनी आई होती है, ये छोटा भाई था हमारा आसाराम, इसने बताया था, ये तो बोल रहा था बारह हजार, हर किसान से बीस हजार रुपये दिला दूँगा मैं साल में, बीस हजार रुपये पहले एफिडेविट ले जाओ मेरे से,
एक किला खर्चा उठ लेंगे।
एक लाख खर्चा उठ लो और बोलो बीस हजार रुपये दे देंगे, वो दे रहे हमारे को दो, बारह, छः हजार, हम बीस हजार देने के लिए रेडी हैं। कोई भाई सामने आओ।
चालीस हजार रुपये तो जी ठेका, चालीस हजार रुपये ठेका और उसके ऊपर पच्चीस हजार रुपये खर्चा, पैंसठ हजार रुपये हो गया।
पच्चीस हजार खर्चा, पैंसठ हजार हो गए, हमारा खर्चा उठ लो, हमारा खर्चा उठ लो, हम बीस हजार देने के लिए रेडी हैं।
बताओ पैसे और, और ये दे रहे छह हजार रुपये, ये दे रहे छह हजार रुपये बताओ,
पैंसठ हजार खर्चा लग रहा है और बोलते हैं दो हजार, हम बीस हजार गवर्नमेंट को देने के लिए तैयार हैं, हमारा समाधान कर दो।
हमारा समाधान कर दो।
प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी, ये लोग जो है हम धरातल के ऊपर खड़े हैं और ये किसान है, पूरा ककराना गाँव के किसान जो आसपास खड़े हैं, आप देखोगे दर्जनों लोग जो है आसपास खड़े हैं और ये धरातल से वो हकीकत आपको बता रहे हैं जो आप कागजों में पढ़ के और मोहर मार देते हो कि किसान बड़ा खुशहाल है, किसान ये कर रहा है, लेकिन फिलहाल किसान की हालात क्या है वो हम आपको ग्राउंड रिपोर्ट बिल्कुल दिखा रहे हैं। और ये वो फसल है कि सरसम देखो ये कैसे होगी, ये देख लो, ये देखो, ये देखिए, ये हालात जो हैं ये ककराना गाँव में फसल के हैं, ये हालात हैं।
ये देख लो जी, ये तोड़ी ओढ़ी है जी, ये कितनी तोड़ी ओढ़ी है, देख लो जी, इकट्ठी हो कितनी इकट्ठी कर लो, ए
ये देखो, इस हालात को देख के आप लोग क्या सोचते हो कि किसान कहाँ खुशहाल है, किसान कहाँ खुश हो रहा है। किसान की हालात इतनी दयनीय है कि उसको अगले टाइम रोटी खानी है, वो सोचना पे मजबूर हो रहा है कि पूरे का पूरा गाँव जो है वो इस स्थिति में पहुँच गया कि वो अब अगले जून की रोटी जो वो किस तरीके से खाओगा। दर्जनों लोग खड़े हैं चारों तरफ जो है, और प्राकृतिक आपदा का मंजर जो है वो आप इस तरफ देखोगे तो इस तरफ भी वही आपको दिखाई देगा। गेहूँ है लेकिन गेहूँ में कहीं बाल दिखाई नहीं दे रही। इस टाइम जो टाइम था ये गेहूँ की पकाई का टाइम था, बाल की पकाई का टाइम था। ये हालात देखो, ये गेहूँ के हालात हैं।
ये बरसम भरी
ये देखो, मतलब हालात इतना गंभीर थे और ये बरसम है, पशुओं के लिए जो चारा था, चारा जो है वो यहाँ बचा नहीं है। दर्जनों लोग यहाँ खड़े हैं, दर्जनों लोग यहाँ खड़े हैं और किसान बड़ा परेशान है। अब आपके पास वो कौन सा डाटा कहाँ से घूम के आ रहा है वो तो यहाँ पता नहीं, इन लोगों को तो मिल नहीं रहा। ये कह रहे कि आप हमारा खर्चा उठ लो, हम उसमें भी संतुष्ट हैं। अब एक बात और है, पिछले दिनों जो पिछले साल दो तीन साल से जो फसल खराब हुई थी उसका मुआवजा मिला आप लोगों को?
नहीं मिला सर, पिछले साल का भी नहीं मिला है।
बात सुनो जी, नहीं मैं हूँ बारह किले जमींदार हूँ जी।
ठीक है।
सर्वे करने के लिए आए, पहले गेहूँ बिगड़ गया, धान बिगड़ गया, दोनों गड़ गए। भाई साहब आगे बीच में कितना नुकसान देखो, ये गवर्नमेंट ने भेजे तो पोर्टल वाले भेजे थे। मैं जी कितना नुकसान है, सौ का सौ है। मैं पक्का भाई साहब लिख के दे, लिख के तो नहीं दे सकते, लेकिन सौ का सौ है, कोई बात नहीं। उसके बाद में फसल इसकी खराब तो होएगी, उसकी बिदाई भी करनी, बाबू दी दो महीना तीन महीने के बाद में आता, बोले आपका तीस परसेंट खराब था,
चौबीस।
तीन महीने के बाद वो बताते हैं फिर वो।
चौबीस परसेंट खराब था, बीस परसेंट खराब था, सौ की सौ इस तरह फसल हो रही थी पूरी।
हाँ, मतलब जिस तरीके से उन्होंने कहा था आठ हजार देंगे, फिर बारह हजार पंद्रह हजार कुछ ऐसा पैमाना था उनका।
एक रुपया भी नहीं मिला।
उन्होंने बोला था एक रुपया भी नहीं ले, पैमाना तो करे दे, हम पच्चीस हजार के तीस हजार के बीच में दिलाएंगे। एक आधा एम एल एम पी भी भाई साहब कह रहा था, ले पच्चीस से तीस हजार रुपये मिलने चाहिए। और हम भी उम्मीद ये लगा रहे थे कम से कम डूबे डूबे पच्चीस हजार तो किलो एकड़ के देंगे, लेकिन उसके बाद में देखा पच्चीस से तीस परसेंट खराबा। तीन महीने बाद हमारे पास कोई सबूत ही नहीं। जमींदार अनपढ़ जम, जमींदार है, भोला भोला जमींदार है।
मतलब मुआवजा मिल ही नहीं रहा पिछले दो तीन चार साल से
नहीं मिल रहा,
मेरा मेरा
फसल खराब होती है तो।
मुआवजा नहीं मिला।
मेरा पास होया जी दो हज़ार उन्नीस बीस का, आज भी आपके पास मैं गांव में चलूंगा, मेरे पास डॉक्यूमेंट्स रखे हुए हैं, वो चल के देख लेना आप। उसके अंदर मुआवजा है। मेरी जमीन बैंक ने भी मन मिल करके सुंडाना में दिखा दी, नहीं दिखाई होगी तो मैं, मेरे ऊपर तो दंड होगा। कोर्ट करो, आप करो, कोई भी करो, आपने सबूत दूंगा। चलो
मतलब जमीन आपकी ककराना में दिखा दी सुंडाना में, और ठीक कोई नहीं कर रहा अब उसको।
दिखा दी सुंडाना में, ठीक कोई भी नहीं करे, ना बैंक कर रहा ना बीमा वाले करे। बीमा वाले बोल, बैंक है, बैंक बोलता है बीमा।
भाई के है मोहित,
अरे नहीं, आप आपने चल के मैं सबूत दिखाऊंगा, लिखित में दिखाऊंगा, रिटर्न में, बैंक का भी और उसका बीमा का भी, दोनों का।
सरकार जो है ना, सरकार प्राइवेट कंपनियों के घर भरने में लगी हुई है। सरकार ने कोई मतलब नहीं, आड़ा हजार मरे, लाख मरे, दस लाख मरे, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। कंपनियां तो ठेके दे दिए ना, तो सरकार जिम्मेदारी उठा करती, नुकसान हो रहा गिरदावरी के आदेश दिया करती, लोग आगे मुआवजे दिया करती। इनने क्या करे, अपना सिर पर तो बोझ भगा दिया। अब बीमा करवाओ पहला, अरे बीमा करवाओ, बीमा करवाने का किसान के पास समय कहाँ है? और हमारा किसान इतना शिक्षित कहाँ है कि वो पोर्टलों के ऊपर जाके अपने रजिस्ट्रेशन करवा लेगा। अब एक बात बताओ, समझने की बात है, जब हम बीज लेने जाते हैं बोने के लिए, प्रमाणित कंपनियां ये कहती हैं कि हमारा बीज प्रमाणित है और एक हमारे बीज की औसत है पच्चीस क्विंटल गेहूं की पैदावार एक एकड़ में हम दे देंगे। अगर उसी को मान लिया जाए, कंपनियों की बात कोई सच मान लिया जाए, पच्चीस क्विंटल के हिसाब से हमारे गेहूं के एक एकड़ में गेहूं की साठ हज़ार रुपये की पैदावार होगी। अगर सरसों की बात करा तो बीस से पच्चीस क्विंटल सरसों, बीस से पच्चीस मन सरसों, दस से बारह क्विंटल सरसों जब हमारी लकड़ा हुआ है, और एम, जो सरकार एमएसपी की बात करती है, हम अगर उसकी बात करा तो पचपन साठ हज़ार रुपये हमारी सरसों भी होगी।
आड़े कोई भी कंपनी आ जाए और चाहे सरकार लिया और सरकार किसी कंपनी लिया चाहे इस किला मतलब पाँच किलो सरसम काट ले जाएँगे तो हम एक रुपया भी नहीं मांगेंगे। पर बात यह है, बात यह है जब हमारी पाँच किलो भी नहीं बची, बारह क्विंटल में तो हमारी पाँच किलो भी नहीं बची, और उसने जब जाके आखिर में तीन चार महीने पाछे चक्कर कटवा गए, तीस परसेंट नुकसान बता कर बीस परसेंट नुकसान बता कर जब किसान को गुमराह करती है सरकार, हमारी लड़ाई उसके साथ है।
हम देंगे देंगे उनके बराबर में।
हमारी मांग ये है कि एक बात हाथ ओले पड़ गए, इससे बीस किले पचास किले आगे जावांगे, दूसरे गाँव में जावांगे, आंधी तूड़े भी थी, बारिश उड़े भी थी, वे चिप गए, पैदावार तो उड़े भी तो कम हुई है, चालीस परसेंट पचास परसेंट पैदावार पे तो असर उड़े भी पड़ा है। किसानों की गिरदावरी करवाई जाए, सरकार मौके के ऊपर अपने अधिकारियों को भेजे, अपनी टीम को भेजे और गिरदावरी करवाओ गाँव की गला। आड़े जणू आज आप और मैं खड़े हैं ना, इस तरीके से डोले डोले आंड के गिरदावरी होनी चाहिए, किसके कितना नुकसान है और उस किसान को महीने भीतर मुआवजा मिलना चाहिए।
और वहीं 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 पर बताऊँ भाई दस परसेंट हाँ जी।
एक बात एक बात आप बताओ, जो फसल बीमा योजना होती है उसके पैसे कटते हैं आप लोगों के खाते से?
हाँ कटते हैं
पाँच साल से लगते हैं लेकिन कटते उसके हैं जो केसीसी बनवा रहे हैं ज़बरदस्ती लोन और दो फिर फिर डिफॉल्टर हो जाए डिफॉल्टर होने के बाद मैं धरती कुड़क। अभी भी मैंने केसीसी बन रहा है मेरा अब कहाँ से भरूँगा हम किस्ती आप बताओ। आप बताओ आप भी समझदार हो पढ़े लिखे हैं भाई पार्षद भाई भी हमारे साथ में खड़े हैं जमींदारी भी साथ में खड़े हैं मेरा ख्याल से ये नब्बे परसेंट केसीसी बनवा रहे हैं। अब ये बताओ किस्त कहाँ से भरेंगे?
ये आगे आने वाला टाइम में किस्त कहाँ से भरी जाएगी बताओ जी।
और नहीं किस्त नहीं भरी तो हम डिफॉल्टर हो गए।
डिफॉल्टर हो गए।
डिफॉल्टर होने के बाद में सरकार के पास भी हमारा रिकॉर्ड गलत है। ये रिकॉर्ड परमात्मा ने गलत कर दिया उधर गवर्नमेंट रिकॉर्ड गलत कर देगी कहाँ जाऊँ हम बताओ।
केसीसी लोन के डिफॉल्टरों के बैंक वाले बड़े बड़े फ़ोटो ला दें बैंक में, अगे आदमी डिफॉल्टर हैं। इस देश के जो उद्योगपति बैठे हैं ना, हज़ारों करोड़ रुपए लेकर जो फरार हो गए, उनके ऊपर वो एक शब्द कहती आना इस सरकार का पाछा पाटे है। कदे इनके कल ना इलेक्शन के ऊपर प्रेशर ना पड़ जा, इनका कोई मतलब नहीं आम आदमी थे हमारा कैसा मरो कटो कम हो जाओ हमारी गला। पर इस सरकार ने लड़ाई इस बात की है, इस देश का अन्नदाता मर रहा है, उसकी तरफ़ किसी का ध्यान नहीं है। हमारा एक किला की कीमत पचास लाख रुपये, मारती लोन में लगा लाख रुपये, डेढ़ लाख रुपये, छह महीने चक्कर काटने पड़ेंगे, उस मत रिश्वत भी देनी पड़ेगी। हर एक दुकानदार एक जीएसटी रजिस्ट्रेशन करवा के फर्जी तरीके से आ जाता है और उसके ऊपर हजारों करोड़ रुपए सरकार लोन कर देती है और वो आदमी विदेश में चला जाता है, अपने बच्चों को सेटल कर देता है, उसके ऊपर बोलने वाला कोई नहीं है। किसानों की जब कर्जा माफी की बात आती है तो सरकार ये कहती है कि हमारे ऊपर एमएसपी देने की बात आती है, तो सरकार का आंकड़ा ये होता है कि चौदह से अठारह लाख करोड़ रुपए हमारी सरकार की अर्थव्यवस्था के ऊपर फर्क पड़ जाएगा, ये पड़ जाएगा, वो पड़ जाएगा, और ये बटे हुआ न जमान लाग रहे उनके ऊपर फर्क नहीं पड़ता। वो रुपया किसका, वो भी तो देश का रुपया होगा। और जय रुपया इतना ही फालतू हो रहा है, कौन थी कमवाया जाने लाग रहा है, तो इस देश के खेती किसान मजदूर उसको क्यों नहीं दिया जा रहा, उसकी मदद क्यों नहीं की जा रही?
एक बात और भाई जी मैं आपको बताऊँगा जैसे जमींदार है ये तो आपदा ही आई गई। मेरे गाँव का ही जमींदार था सुरेंद्र सनोफ रामफुल। जीरी का काम कर जीरी का काम करते वक्त उसका नाग लड़की और नाग लड़के बेचारा मर गया।
बच्चे छोटे छोटे ट्रैक्टर किस्ता ले रखे हैं, आज भी जाके देख लो, ये उसकी किस्त कौन भराना, बैंक ठा ले जाएगा, इसको बच्चे तो मिट्टी मिल गए। नहीं यहाँ पर सरकारी नौकर होता या और कोई होता उसके बच्चे इस तरह मिट्टी मिलते क्या? गवर्नमेंट कुछ तो सोचो या कुछ तो दो। यहाँ पे सरकारी मुलाजिम होता उसको पूरी सैलरी मिलती, उसकी बीवी को, उसके बच्चों को नौकरी मिलती, और वो बेचारे उसके बच्चे मिट्टी में मिलने लग रहे, ऊपर से बैंक का मैं ट्रैक्टर नहीं बिठाऊंगा।
मुख्यमंत्री जी एक एक बात बड़ी स्पष्ट शब्दों में, सरल शब्दों में समझ में आने वाली बात जो है गांव वालों ने की है। और गांव वाले एक एक किसान ने जो एक एक बात जो आपके पोर्टल की, प्रधानमंत्री जी के पोर्टल की, वायदे की और जो और सारी बातें थी, वो एक एक बात बड़ी सरलता से बताई। और मुख्यमंत्री जी आपके पास तो सलाहकार भी बताने दर्जनों में है, तो क्या किसी सलाहकार के पास इतना दिमाग नहीं है कि वो इन किसानों की सोचे? आप भी तो किसानों के बच्चे हो गए, मतलब चल क्या रहा उस सरकार में? जब इनकी नहीं सोच सकते तो चल क्या रहा, मतलब अन्नदाता की नहीं सोच सकते तो आप लोग। तो ये ककराना गांव के हालात हैं, आपने आपको दिखाया हमने सौ के सौ फीसदी जो है वो कोई भी फसल ऐसी नहीं है जिसमें एक दाना हो। अब जैसे कि ये दावा कर रहे हैं कि इसमें अगर कोई पांच किलो सरसम काट दे तो उसमें हम कुछ ना कुछ दे के खंदावांगे। ये हालात इन किसानों के, अगली टाइम की रोटी की इनको सोचनी पड़ रही है कि पैंसठ हजार रुपये एक एकड़ के ऊपर हम खर्चा कर रहे थे और हमारी पैदावार क्या निकली है। अब आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, इसके बारे में आप लोग क्या सोचते हैं वो हमें कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप इस वीडियो को शेयर करेंगे तो और लोग जो हैं वो भी इसके ऊपर अपनी राय रखेंगे और इन किसानों ने जो कहा है वो बात सरकार तक पहुंचने में आप लोग मदद करोगे। शुक्रिया, धन्यवाद।